गर्मी हो या सर्दी, गले की खराश कब आपको अपनी गिरफ्ट में ले लेगी पता ही नी चलेगा। इससे गले में दर्थ और सूजन आ जाती है, जिससे आपके प्रतिदिन करने वाले कारियों में बाधाय आती हैं और आप पूरे दिन परेशान रहते हैं। लेकिन सर्दियों का मौसम आपके गले के लिए परेशानी का सबक बन सकता है। क्योंकि जमा देने वाली ठंड और ठंडी हवाओं का शिकार आपका गला सबसे पहले और बेहत आसानी से बन सकता है इस मौसम में बहुत से लोगों को खासी की एलर्जी होने की शिकायत होती है जो ज्यादा तर वायू प्रदूशन के बढ़ते स्तर से होती है अगर आप भी इस मौसम में खासी से परिशान हैं तो कोई भी दवा या कफसी रप लेने से पहले कुछ प्राकृतिक घरेलू उपचार की तलाश कर रहे हैं तो इस वीडियो में आपको जरूर मदद मिलेगी तो हम इस वीडियो में बात करने वाले कुछ ऐसे घरेलू नुस्कों के बारे में जो खासी से निजात दिलाने में आपकी मदद करेगी तो बने रहे हैं वीडियो के लास्ट तक खासी की असरदार दवा की तोर पर आप गर्म पानी और नमक का इस्तमाल कर सकते हैं ऐसा करने से आपको खासी से हुए गले के दर्थ से राहत मिलेगी आवला खासी के लिए काफी असरदार माना जाता है आवला में वाइटमिन सी होता है जो ब्लड सर्कुलेशन को बहतर बनाता है अपने खाने में आवला शामिल करके आप आंटी आक्सिडेंट का सोर्स बढ़ा सकते हैं ये आपकी इम्म्यूनिटी को मजबूत करता है वो कहते हैं ना कि एक सुनार की और सौ लोहार की तो बस पानी भी खासी में कुछ ऐसा ही कमाल करता है आप खासी से परिशान है तो गर्म पानी पिए ये गले में जमे कफ को कम करने में मदद करेगा खासी की अंग्रेजी दवा तो बहुत से लोग लेते हैं लेकिन उसे लेने से नीम नाने लगती है और काफी सारे साइड इफेक्ट्स भी होते हैं इसके जगा आप हल्दी वाला दूद ले सकते हैं हल्दी वाले दूद में ऐंटी आक्सिडेंस होते हैं इसके अलावा हल्दी में अंटी वाइरल और अंटी बैक्टिरियल गुंड भी होते हैं जो संक्रमन्ट से लड़ने में मददकार होते हैं तो खासी की दवा के तोर पर आप हल्दी वाले दूद का इस्तमाल कर सकते हैं लसुन भी खासी से राहत दिलाने में कारगर है इसके लिए आपको लसुन को घी में भून कर गर्मा गर्म खाना होगा अगर आप खासी से परिशान है तो अद्रक का जूस पिए इसमें शहद मिला कर आप इसका और ज्यादा फाइदा उठा सकते हैं अद्रक और नमक दोनों ही खासी में गले के दर्थ से राहत दिलाते हैं तो अगर दोनों को एक साथ खाया जाए तो ये भी एक बहुत फाइदिमन साबित होगा आपको बस करना ये है कि अद्रक के तुकडों पर नमक लगा कर खाना है तो हमने इस वीडियो में बात की दोस्तों आट ऐसे घरेलू नुस्कों के बारे में जो खासी से राहत दिलाने में आपकी भी मददंद करेंगे तो आज के लिए बस इतना है दस्तों उमीद करती आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी होगी अगार वीडियो अच्छी लगे तो फ्लीज वीडियो गेर आई कर दिजे जानल को सब्सक्राइब कर दिजें अ क्युक्त के अप microscopy कृम झाल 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 झाल